बताया, मेरा नाम Virendra Rathore है, अ, मैं को फाउंडर हूँ JoinFilms डॉट कॉम का और ट्वेंटी ईयर्स से मैं मीडिया इंडस्ट्री में हूँ। मैंने as a actor, writer, director, producer काम किया हुआ है इंडस्ट्री। किस किस तरह से काम मिलता है आपके हिसाब से? आपकी जो भी अभी मन में है वो मुझसे शेयर कीजिए, फिर मैं आंसर करूँगा। बताइए।
Uh, काम in the sense talking about audition sir
audition तो इन्फॉर्मेशन है, रोल कैसे मिलता है?
लगता है क्योंकि
नहीं, मेरा क्वेश्चन है, मैं इस पर भी आऊँगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने, बहुत अच्छी बात बताई, इस पर आऊँगा। मेरा ये कहना है कि किस तरह से काम मिलता है, जैसे कि, अ, कास्टिंग डायरेक्टर से दोस्ती हो, पैसे देने से मिलता है, जुगाड़ से मिलता है, ग्रुपिज्म से मिलता है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो हैं माइंड में आपके, वो मुझसे शेयर कीजिए।
सर एक्चुअली मैंने अभी अभी इतना कुछ काम नहीं किया तो I don't know but but I I can say कि
okay, आप लोग बताइए, कोई भी बता सकता है।
टैलेंट से मिल रहा है सर।
मुझे ऐसा लगता है सर जितना आप ऑनेस्ट हैं कैरेक्टर को लेकर
हम्म। देखो क्या है, मैं ये चाहता हूँ जैसे आप लोग अपने ग्रुप में हो या अपने घर पे हो ना, वैसे ही मेरे साथ आइडिया शेयर करो।
रिजेक्ट नहीं होगा।
ऐसा नहीं कि यहाँ पे तो हम बड़ी अच्छी अच्छी बातें करें और हम बाद में सोचे यार कि ये नहीं पूछा वो नहीं पूछा। जो भी आपके मन में है, आपको लगता है पैसे से मिलता है, बोलो हाँ पैसे से मिलता है, तभी तो मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊंगा ना।
नहीं सर, पैसे देने से भी काम नहीं मिलता है ना।
हम्म।
अगर अपने audition देने जाए।
कितने लोगों ने पैसे दिए अभी तक?
सर होना भी चाहिए तो ये तो प्रॉब्लम है, होना भी तो चाहिए सर।
नहीं, आज अगर किसी को आप मानोगे नहीं, ये चांस का बता दिया जाए कि आपको यहाँ पे चांस मिल जाएगा बालाजी में आज, और आप पाँच हज़ार रुपये तो सभी दे देंगे, कहीं से भी पैसे आ जाएंगे। मैं तो ऐसे लोगों से रोज़ मिलता हूँ जिनके पास पैसे नहीं है एक्चुअली, वो दे रहे हैं, और पचास पचास हज़ार के ऊपर। देखिए जितना भी ये है, इस टर्म से आप कभी ना कभी गुजरेंगे। हो सकता है कभी ना कभी कोई डिमांड आपके सामने किसी अदर ऑफर की आए, पैसों की आए, आएगी, आ सकती है, लेकिन उसको समझना और समझदारी आपकी है। फ्रॉड तब होता है जब आपके मन में, दिमाग में लालच हावी होता है। मैं बहुत क्लियर कर दूं, कोई भी कितना भी फेवर कर दे आपको रोल नहीं दे सकता। आपसे कोई कितने भी पैसे ले ले आपको काम नहीं दे सकता, क्योंकि कास्टिंग का एक प्रोसीजर है जिसमें कि आर्टिस्ट फिल्टर होते हैं। हर कास्टिंग डायरेक्टर हर कैरेक्टर के लिए दो तीन ऑप्शंस लेता है। कहीं पे भी डिसीजन किसी एक आदमी का नहीं होता, इसलिए पैसे की बात हो ही नहीं सकती। अभी दिल्ली वर्कशॉप में हमारी जो audition सिलेक्शन वर्कशॉप हुई थी, उसके एक स्टूडेंट हैं, उनका हमारे, अ, काउंसलिंग टीम के पास फ़ोन आया कि उनके पास बालाजी से एक एग्रीमेंट भी आ गया है कि उनका सिलेक्शन हो गया है, और WhatsApp पे मैसेज आया है कि वो आप बम्बई आ जाओ। तो मैंने उसका audition देखा था, मुझे मालूम है वो एक एवरेज परफॉर्मेंस है, नहीं पॉसिबल है। तो मैंने वो संध्या मैडम से कहा, अगर आप लोग की बात भी हुई होगी संध्या से, तो मैंने उनसे कहा कि उनका मैसेज मुझे फॉरवर्ड करो। मैसेज देखते मेरे को एक बार में क्लियर था ये फ्रॉड है।
उसमें ये लिखा था आपकी एक्टिंग बहुत अच्छी है, आपके लुक्स बहुत अच्छे हैं और आप बालाजी में आपका काम हो गया है बेटा, आप आ जाइए, आपका करियर बन जाएगा और इसके लिए आपको बेटा रजिस्ट्रेशन कराना है। बेटा उसने इतनी बार लिखा था, शायद अपने बेटे को भी नहीं बोला होगा इतना बेटा उसने।
वो पढ़ा था मैंने भी।
<laughs> बड़ा था ना, हाँ।
हाँ पढ़ा।
तो और इसके रजिस्ट्रेशन के लिए आपको सिर्फ बाईस सौ पचास रुपये जमा करने हैं अकाउंट में। जब वो स्टूडेंट मुझसे बात कर रहा था और मैं बता रहा था कि फ्रॉड है, लेकिन उसका मन नहीं मान रहा था, वो बिल्कुल तैयार था वो बाईस सौ पचास रुपये देने के लिए, क्योंकि उसको डायरेक्ट एंट्री का लालच था, उसको ऑडिशन नहीं देना पड़ रहा था। और कई बार क्या होता है, पहले तो बड़े-बड़े फ्रॉड होते थे, आजकल ये छोटे-छोटे अमाउंट के इसलिए होते हैं कि उसके लिए आप वापस जाके लड़ते नहीं हो। दो हज़ार तीन हज़ार रुपये के लिए आदमी एक दो बार फ़ोन करता है, फ़ोन बंद हो गया तो छोड़ देता। तो वो बस ये समझना चाहता है कि सर हो तो गया मेरा सिलेक्शन लिखा, मतलब बालाजी कभी बाईस सौ पचास रुपये लेके किसी का सिलेक्शन करेगा क्या? और बालाजी का कोई क्लर्क लेवल का आदमी भी ऐसी लैंग्वेज नहीं लिखेगा अगर वो बालाजी टेलीफिल्म्स का नाम ले रहा है तो। पॉसिबल ही नहीं है, प्रोफेशनल कंपनी है, ऐसा नहीं हो सकता। उनके पास तो मेरी गाइडेंस अवेलेबल थी, बहुत सारे लोगों के पास नहीं होती। मैं उनको रोक सकता था, इसलिए मैंने रोका उनको। मेरे को जिसका भी बारे में पता चलता है मैं बिल्कुल रिव्यू करके बताता हूँ कि करना है कि नहीं करना है। इतनी सिंपल सी बात है। कोई भी पैसे देके आपका बस इतना फेवर कर सकता है, या कोई आपका दोस्त है तो इतना फेवर कर सकता है कि आपके ऑडिशन चार बार ले लेगा, इससे ज़्यादा फेवर नहीं कर सकता। फाइनल जो आपका ऑडिशन जाएगा उसका सिलेक्शन बहुत फिल्टर्स के बाद होना है। ये कास्टिंग प्रोसीजर है, इसको सीखना जानना बहुत ज़रूरी है। होता क्या है कि कास्टिंग के लिए जब आप जाते हैं, ऑडिशन देने जाते हैं फर्स्ट, वो सिर्फ ऑडिशन लेता है और सामने फॉरवर्ड कर देता है। फिर कास्टिंग डायरेक्टर है या असिस्टेंट कास्टिंग डायरेक्टर है, डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, चैनल है। और चैनल में भी अगर बहुत अच्छा रोल है, मेन लीड रोल है, तो उसके बाद उनकी भी रिव्यू और मार्केटिंग कमेटीज़ होती हैं कि ये मार्केट में लोग इसको पसंद करेंगे कि नहीं करेंगे। तो एक वो बहुत लंबा चंक है, उसको आपको पार करना है। तो सही बात है, वो टैलेंट से, आपकी पर्सनालिटी से, आपके लुक से और उससे मैच हो रहा है कि नहीं, उस पर ही डिपेंड करता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है।